Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी चटपटे मसालेदार छोले। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। टेस्टी छोले मसाले बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कुकर लिया हुआ है। इसमें हम दो कटोरी के जितने ये भीगे हुए काबुली चने डाल रहे हैं। तो चने को हमने रात भर पानी में भिगो के रखा हुआ है। तो चने अच्छे से भीग चुके हैं। ये बड़े वाले काबुली चने हैं। दो कटोरी ही हम इसमें पानी डाल देंगे। एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके हम इसे तीन से चार सीटी आने तक कुक करेंगे, जब तक कि हमारे जो छोले हैं वो अच्छे से गल नहीं जाते। तो बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, बट ये अच्छे से पक जाने चाहिए। जब तक ये पक रहे हैं, एक चिली कटर में हमने दो प्याज को इस तरह से मोटा मोटा काट के डाला हुआ है। आठ से दस लहसुन की कलियाँ हैं, चार से पाँच हरी मिर्च, एक इंच अदरक के टुकड़े को बड़ा बड़ा काट के डाला हुआ है। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो हमें इसे इस तरह से क्रश करना है, हमें इसका पेस्ट नहीं तैयार करना है, क्योंकि छोले की सब्ज़ी में इसमें पिसा हुआ मसाला अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ। तो इसे अच्छे से क्रश कर लीजिए। आप चाहें तो मिक्सी में दरदरा पेस्ट तैयार कर सकते हैं या इसे बारीक बारीक भी काट सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसे क्रश करके तैयार कर लिया हुआ है। अब हम टमाटर का पेस्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पर एक मिक्सी के जार में टमाटर को हम इस तरह से मोटा मोटा काट के डालेंगे। तो दो दो टमाटर मैंने लिए हुए हैं। अगर टमाटर छोटे हों तो आप तीन भी डाल सकते हैं। और इसे हम अच्छे से पीस के तैयार कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ये टमाटर का पेस्ट तैयार कर लिया हुआ है। इधर जो हमारे चने थे वो अच्छे से बॉयल हो चुके हैं और कुकर का प्रेशर भी निकल गया है। तो अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारे चने अच्छे से पके हैं या नहीं। तो एक दाना हम इस तरह से हाथ से दबा के देखेंगे। तो अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है। जब आप इस तरह से दबाएं तो ये अच्छे से मैश होना चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा मैसी नहीं होना चाहिए, बट जब हम दबाएं तो अच्छे से दब जाना चाहिए। इतना ही हमें पकाना है। यहाँ पर एक कढ़ाई में हमने पाँच से छः चम्मच के जितना सरसों का तेल लिया हुआ है। तेल गरम हो जाएगा, एक तेज़ पत्ता डालेंगे, दो सूखी लाल मिर्च डाली हुई है। खड़े मसाले आप अपनी पसंद के और भी डाल सकते हैं। आधा छोटी चम्मच हींग डालेंगे, एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे ये अपना क्रश किया हुआ प्याज, हरी मिर्च और लहसुन। अब मीडियम फ्लेम में हम इसे अच्छे से भूनना है। प्याज जितने अच्छे से धीरे धीरे भुनेगी आपकी सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो जल्दबाजी में इसे आप तेज़ आंच में बिल्कुल भी ना पकाएं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे मीडियम फ्लेम में भुना हुआ है। प्याज हमारी अच्छे से भुन चुकी है। अब हम एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाला हुआ है। मसालों को एकदम धीमी आंच में हम आधा से एक मिनट तक भूनेंगे। फ्लेम को बिल्कुल धीमा रखना है। ये देखिए मसालों को भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट। अब हम टमाटर के पेस्ट को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसका सारा कच्चापन नहीं निकल जाता। थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया हुआ है और एक छोटा चम्मच हमने इसमें डाला हुआ है चना मसाला। तो आप कोई भी ब्रांड का छोले मसाला, चना मसाला डाल सकते हैं, इससे बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है, आप इसे ज़रूर डालिएगा। आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे आमचूर का पाउडर, जो कि इसमें अच्छी सी खटास देगा और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मसाले अच्छे से भुन गए हैं, तेल बिल्कुल सेपरेट होने लगा था। तो अब इस मसाले के साथ हम डाल देंगे ये अपने बॉयल किए हुए छोले और मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसे दो से तीन मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए भूनेंगे। तुरंत ही हमें इसमें पानी नहीं डालना है। इन सारी प्रोसेस को फॉलो करते हुए आप छोला मसाला बनाएंगे तो रियली में अमेजिंग टेस्ट आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, डेढ़ कटोरी के जितना मैंने इसमें पानी डाल दिया हुआ है। थोड़ा सा नमक और डाल देंगे क्योंकि चने को उबालते टाइम भी हमने नमक डाला हुआ था, तो नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अच्छे से मिलाएंगे और अब हम इसे ढक देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में हम किस कम से कम इसे आठ से दस मिनट तक पकने देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरे आठ मिनट तक इसे पकाया और आप देख सकते हैं जो तेल है वो सब्जी के ऊपर तैरने लगा है, यानी कि हमारा जो मसाला था वो बहुत अच्छे से भुना था। बाद में हम इसमें एक छोटा चम्मच चना मसाला और डालेंगे, ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए मैं बार-बार बोल रही हूँ। बाद में हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आप चाहें तो थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। इन गर्मा-गर्म छोलों को आप रोटी, पराठे, कुलचे या किसी के साथ भी खाएं, आपको बहुत पसंद आएंगे।